हेलो एवरीवन, आज डेट है फर्स्ट ऑफ मार्च 2022 और indian express newspaper analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम indian express newspaper के इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है। आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PSC and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि लेक विनीपेग को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। indian express newspaper के फ्रंट पेज पर जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जिसके ऊपर आज हमारा कंप्लीट जो डिस्कशन है indian express का वो रहेगा, वो रिलेटेड है आईपीसीसी रिपोर्ट को लेकर के। इसके अलावा जो भी एक्स्ट्रा न्यूज़ है पहले हम उनको डिस्कस कर लेते हैं, फिर आईपीसीसी की जो रिपोर्ट है उसका क्या रीजनल बेसिस असेसमेंट रहा उसको हम अच्छे से डिस्कस करेंगे और आज मेजर फोकस हम इसी के ऊपर रखेंगे। सबसे पहले रशिया यूक्रेन जो वॉर है उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। रशिया यूक्रेन वॉर में जो रशिया है उन्होंने यूक्रेन के बहुत सारे एरियाज़ के ऊपर जो मिसाइल अटैक है वो किए हैं। इसके अलावा रेगुलर वहाँ पर बम्बार्डिंग देखने को मिल रही है। हमारा इंडिया जो है उन्होंने ऑपरेशन गंगा लॉन्च कर दिया है कि यूक्रेन से अपनी जो भी पॉपुलेशन है उनका इवैक्यूएशन किया जा सके। फोर मिनिस्टर्स को वहाँ पर इंडिया भेज रहा है अलग अलग कंट्रीज़ के साथ में कोलेब्रेशन कोऑपरेशन के साथ में मिलकर के वहाँ पर जितनी भी हमारी पॉपुलेशन है उन सभी को इवैक्यूएशन करने के लिए। अब यहाँ पर इसके अलावा ये तो बात हो गई इंडिया की। अब बात करते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर इसमें क्या डिस्कशन चल रहा है। अगर हम पीस टॉक की बात करें तो इस वॉर को ख़त्म करने के लिए बेलारूस बॉर्डर पर इंडिया, रशिया और यूक्रेन के बीच में डिस्कशन चल रहा है। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर अगर हम बात करें तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में इसको लेकर के डिस्कशन चल रहा है। हालांकि यूनाइटेड नेशन ने अपनी तरफ से बात बोली है कि ये जो वॉर है उसको ख़त्म किया जाना चाहिए। ये जो चीज़ें हैं वो पूरे वर्ल्ड लेवल पर, ग्लोबली लेवल पर ये चीज़ें इफेक्ट करेंगी। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में पहले इसका रेजोल्यूशन पास करने की कोशिश की गई थी, लेकिन वहाँ पर इंडिया, यूएई एंड चाइना ने अब्सटेन किया, रशिया ने अपनी वीटो पावर को यूज़ किया। हालांकि 15 मेंबर्स में से, जिसमें 5 permanent member, 10 non permanent member होते हैं, प्रेजेंट टाइम में इंडिया भी नॉन परमानेंट मेंबर के रूप में है वहाँ पर, तो इसमें से 11 जो मेंबर्स हैं उन्होंने सपोर्ट किया था, जिसमें से अगर हम बात करें तो 3 तो परमानेंट मेंबर हो गए, क्योंकि चाइना और रशिया जो है वो परमानेंट मेंबर्स हैं, लेकिन उन्होंने यहाँ पर एक ने अब्सटेन किया, एक ने अपनी वीटो पावर का यूज़ किया, तो 3 ने सपोर्ट किया और जो बचे हुए जो नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं उन्होंने यहाँ पर इसको सपोर्ट किया था। अब हम बात कर लेते हैं कि जनरल असेंबली में इस चीज़ को लाया गया और एक तरीके से जो अदर कंट्रीज़ है वो भी चाहते हैं कि इस तरीके के किसी भी कंट्रीज़ की जो भी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है उसके ऊपर इस तरीके से एनक्रोच नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ें जो हैं वो अदर कंट्रीज़ को काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करती हैं।
अब ये तो हमने देख लिया रशिया यूक्रेन वॉर को लेकर के। अब हम डिस्कस कर लेते हैं हमारी जीडीपी को लेकर के। हमारी जीडीपी की जो ग्रोथ रेट है उसके बारे में बताया गया था कि 9.2 परसेंट रहेगी, पहले ये एस्टिमेशन लगाया गया था, लेकिन अभी नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने आ, ये रिलीज़ किया है नेशनल इनकम के बेसिस पर नया एस्टिमेशन कि जो हमारी जीडीपी है वो 8.9 परसेंट तक रहेगी। इसका कारण उन्होंने कंस्ट्रक्शन सेक्टर में कुछ कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला। इसके अलावा हमारे जो एट कोर सेक्टर्स हैं, आपको नेम याद होने चाहिए एट कोर सेक्टर्स के, तो एट कोर सेक्टर्स में थ्री परसेंट तक हमें ग्रोथ रेट देखने को मिली है। अब बात आती है आईपीसीसी रिपोर्ट की। आईपीसीसी को समझने से पहले, इस रिपोर्ट को समझने से पहले आप समझिए कि आईपीसीसी क्या है। ये एक इंटरगवर्नमेंटल पैनल है ऑन क्लाइमेट चेंज, जिसको यूएनईपी एंड डब्ल्यूएमओ के द्वारा बनाया गया था 1986 में। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ओके। और यूएनईपी का हेडक्वार्टर कहाँ है ये भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अब उन्होंने मिलकर के आईपीसीसी को बनाया। क्लाइमेट चेंज को लेकर के इसका क्या रिव्यू है ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। टाइम टू टाइम ये अपनी असेसमेंट रिपोर्ट को पब्लिश करता रहता है और अभी इनकी सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट पब्लिश हुई है। इस रिपोर्ट का जो फर्स्ट पार्ट है वो लास्ट ईयर पब्लिश हो चुका है, अभी जो सेकंड पार्ट है उसमें पब्लिश किया गया है और एक कंक्लूजन जो है वो बोला जा रहा है कि अप्रैल मई तक वो पब्लिश हो जाएगा। तो इसके बारे में जो हमारा एक्सप्लेन पेज जो आता है वहाँ पर भी इसके बारे में डिस्कशन कर रखा है, तो वहाँ पर हम मिल करके इसको अच्छे से व्यू कर लेते हैं। एक सेकेंड, पहले एडिटोरियल पेज पर एक आर्टिकल है वो रिलेटेड है टेंथ शेड्यूल को लेकर के, हम उसको डिस्कस कर लेते हैं। अभी गोवा के जो लेजिस्लेचर्स हैं उन्होंने लास्ट ईयर जब इलेक्शन हुए तो वो लड़े कांग्रेस पार्टी से, बाद में उन्होंने बीजेपी पार्टी ज्वाइन कर ली और बीजेपी पार्टी को मेजोरिटी दी। इस बात को पिटीशन दायर की गई बॉम्बे हाई कोर्ट। पहले वहाँ के जो चेयरमैन हैं, जो उनकी लेजिस्लेटिव असेंबली के जो हेड हैं, उनके सामने इस बात को रखा गया, लेकिन उन्होंने इसको रिजेक्ट कर दिया। फिर बॉम्बे हाई कोर्ट ले जाया गया इस बात को, बॉम्बे हाई कोर्ट ने भी इसको रिजेक्ट कर दिया। हालांकि जो पार्टी है जिनके मेंबर टूट करके दूसरी पार्टी में गए थे, उन्होंने बोला कि हम सुप्रीम कोर्ट में अब इसको क्या करेंगे, इसको दोबारा से चैलेंज करेंगे। तो इसमें ये बोला गया है कि टेंथ शेड्यूल को परफेक्टली व्यू नहीं किया गया, उसके एक माइन्यूट डिटेल्स के बेसिस पर यहाँ पर जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर किया गया है। इसके आर्टिकल में ये बोला गया है कि टेंथ शेड्यूल आप सभी को पता है एंटी डिफेक्शन लॉ के नाम से उसको जानते हैं और 1985 में इसको इंसर्ट किया गया था। तो इसमें ये बोला गया है कि अगर टेंथ शेड्यूल के पैराग्राफ फोर को कम्प्लीटली व्यू किया जाता, कम्प्लीटली उसको स्टडी किया जाता, तो उसका जो रिजल्ट है काफ़ी ज़्यादा अलग होता। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहाँ पर वर्ल्ड पेज पर बताया हुआ है कि किस तरीके से रश यूक्रेन से जो लोग निकल करके अदर कंट्रीज़ में जा रहे हैं। और यहाँ पर यूएनजीएफ ने बोला है कि जो यूक्रेन में जो फाइटिंग चल रही है उसको ख़त्म किए जाने की ज़रूरत है। यहाँ पर रशिया के ऊपर क्या क्या सैंक्शंस लगाए जा रहे हैं उसके बारे में बताया गया है। ओके, और ईयू जो रशिया यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट है वो चाहते हैं कि इमरजेंसी बेसिस पर जो यूक्रेन है उनको यूरोपियन यूनियन में शामिल किया जाए ताकि उनको एक तरीके से सपोर्ट भी मिल सके। इसके अलावा अगर हम देखें तो और सारे बहुत सारे प्रोविज़न जो हैं जिनके बेसिस पर रशिया को काउंटर करने की कोशिश की जा सकती है। तो यहाँ पर ये जो क्लाइमेट रिपोर्ट है उसके बारे में बताया हुआ है। तो सबसे पहले आईपीसीसी की जो रिपोर्ट है, लेटेस्ट रिपोर्ट, वो मंडे को रिलीज़ की गई। इसमें बोला गया है कि नेक्स्ट टू डेकेड्स तक अगर हमने कोई भी जो हमारा एमिशन है उसको, ग्रीन हाउस गैस का जो एमिशन है उसको हमने रिड्यूस नहीं किया तो दो डेकेड्स में अगले जो नेक्स्ट टू डेकेड्स जो है ना उसमें हमें multiple climate change induced disaster देखने को मिलेंगे। मतलब इस तरीके की बैक टू बैक डिजास्टर जो है वो देखने को हमें मिलेंगे। इस आर्टिकल में ये बोला गया है कि प्रेजेंट टाइम में 3.5 billion people means total global population का 45% से ज़्यादा जो लोग हैं वो ऐसी जगह पर रह रहे हैं जो क्लाइमेट चेंज की वजह से बहुत ज़्यादा वनरेबल है। ये रिपोर्ट ने ये आइडेंटिफाई किया है कि इंडिया में से भी, इंडिया में भी ये जो वनरेबल हॉटस्पॉट जो डिटेक्ट किए हैं ना इस रिपोर्ट में बताए गए हैं, उसमें बहुत सारे जो हॉटस्पॉट पार्ट है, हॉटस्पॉट जो हैं, वनरेबल हॉटस्पॉट जो है वो इंडिया में है। ओके, यहाँ पर इंडिया की जो बहुत सारी सिटीज़ हैं, बहुत सारे जो रीजन हैं वो क्लाइमेट डिजास्टर को बहुत ज़्यादा फेस करेंगे, जिसमें फ्लडिंग होगा, सी लेवल राइज होगा, हीट वेव्स होंगी। आईपीसीसी की रिपोर्ट की अगर हम बात करें तो फर्स्ट रिपोर्ट नाइनटीन नाइन्टीज़ में इसकी आई थी और इसके अलावा रेगुलर इसकी रिपोर्ट आती रही है और ये सिक्स रिपोर्ट है। इसकी जो रिपोर्ट है वो एक तरीके से क्लाइमेट चेंज को लेकर के एक बेसिस बनाने का काम करती है कि किस तरीके से इस रिपोर्ट के बेसिस पर हम कोशिश कर सकते हैं कि जो भी वनरेबिलिटीज़ हैं, एडेप्टेशन ऑप्शन जो हैं उनको हम अपना सकते हैं ताकि ये जो क्लाइमेट चेंज इम्पैक्ट्स है उसके बारे में बातचीत करके हम उसको काफ़ी कम कर सकें। अब इस रिपोर्ट में नया क्या है? जो देखो सबसे पहले पहली बार ऐसी रिपोर्ट आई है जिसमें स्पेसिफिक एरिया स्पेसिफिक फोकस किया गया है। मतलब इसमें जो भी एविडेंस जोड़ने की कोशिश की गई है उनके बारे में मोर इन्फॉर्मेशन, मोर डाटा देने की कोशिश की गई है। इसके अलावा so that most of the conclusions about climate change and its impacts have far greater clarity, certainty and wealth of new evidence now than earlier. मतलब पहले की तुलना में हर चीज़ में, चाहे एविडेंस में आप देख लो, हर चीज़ में ट्रांसपेरेंसी लाने की कोशिश की गई है, बहुत ज़्यादा क्लियरनेस लाने की कोशिश की गई है, क्लियरिटी लाने की कोशिश की गई है। ओके, अब ये इसमें नया है। इसके अलावा इसमें ये भी बताया गया है कि देखो पहले जब रिपोर्ट आती थी तो उसमें एरिया स्पेसिफिक फोकस नहीं किया जाता था। इसमें पहली बार ऐसा हुआ है कि यहाँ पर जो क्लाइमेट चेंज का किसी एरिया के ऊपर रीजन बेसिस क्या इफेक्ट होगा उसके ऊपर भी यहाँ पर फोकस किया गया है। और रीजनल और सेक्टोरल क्या इम्पैक्ट होंगे क्लाइमेट चेंज के, उनके ऊपर यहाँ पर फोकस किया गया है।
सबसे पहले यहाँ पर बताया गया है कि जो मेगा सिटीज़ हैं पूरे वर्ल्ड में, वहाँ पर बहुत ज़्यादा वनरेबिलिटीज़ देखने को मिलेगी। अगर हम मुंबई की बात करें तो वहाँ पर सी लेवल जो है वो टाइम टू टाइम इंक्रीज़ होता जा रहा है और उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा हाई रिस्क आएगा और फ्लडिंग यहाँ पर मेजर इशू रहेगा। अहमदाबाद जो गुजरात का एक मेजर सिटी है, वहाँ पर हीट वेव्स की वजह से बहुत सारे सीरियस डेंजर देखने को मिलेंगे। मुंबई में flooding, heat waves in Ahmedabad ये कॉमन अकरेंस है। ये रिपोर्ट में ये भी बोला गया है कि देखो इस तरीके की चीज़ें हमने दो जगह का नाम लेकर के दिखाया गया है, लेकिन अगर हमने अपने एमिशन को कम नहीं किया तो हमारा जो टेम्परेचर है वो इतना इंक्रीज़ हो जाएगा कि जिसको इरिवर्सिबल आप रख ही नहीं सकते। ऐसा नहीं है कि उस टाइम के बाद में कि चलो अब एमिशन कम कर लेंगे तो अब इस ये दोबारा कम होना या एक तरीके से शांत होना हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। जो प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई है उसको दोबारा से अपीज़ करना, उसको शांत करना, काम डाउन करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। ओके, इसके अलावा पहली बार आईपीसीसी की जो रिपोर्ट है उन्होंने क्लाइमेट चेंज की वजह से हेल्थ के ऊपर क्या इम्पैक्ट रहेगा इसके ऊपर भी ध्यान दिया है। इन्होंने पाया है कि वेक्टर बोर्न और वाटर बोर्न जो डिजीज़ है उनमें इंक्रीज़ होगा, जैसे कि मलेरिया और डेंगू। पर्टिकुलरली अगर हम बात करें सब ट्रॉपिकल रीजन ऑफ एशिया जो है वहाँ पर ये ज़्यादा जो प्रॉब्लम है वो सामने आएंगी। Circulatory, respiratory, diabetic, infectious disease जो है, इसके अलावा इन्फेंट मोर्टेलिटी जो है वो यहाँ पर इंक्रीज़ देखने को मिलेंगी और इन सब का कारण रहेगा टेम्परेचर, क्योंकि एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स जैसे कि heat waves, flooding, drought, even air pollution की अगर हम बात करें तो इन सब की वजह से अंडर न्यूट्रिशन, एलर्जिक डिजीज़ और मेंटल डिसऑर्डर्स जो हैं वो भी सामने आने वाले हैं। इस रिपोर्ट की अदर फाइंडिंग्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये बताया गया है कि देखो नेक्स्ट ट्वेंटी ईयर्स में अगर हमारा एमिशन अगर हमने रेगुलेट नहीं किया तो नेक्स्ट ट्वेंटी ईयर्स में इसके जो भी हम डिस्कशन कर रहे हैं ये सारी बातें जो हैं वो हमारे सामने देखने को मिलेंगी। तो अब इसमें नया क्या है, व्हाट्स नाउ, अब क्या करें, तो करना क्या है, करना यही है कि भाई एमिशन को कम करो। कोप ट्वेंटी सिक्स की अभी मीटिंग हुई, इंडिया ने टारगेट लिया ट्वेंटी सेवेंटी तक हम हमारा जो एमिशन है वो जीरो नेट जीरो ले आएंगे। तो ये जो भी टारगेट है वो सिर्फ जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनमें लिखने के लिए नहीं होने चाहिए, उनको हमें अचीव करना है। हमारे जो एस डी जी गोल्स हैं उनको हमने ट्वेंटी थर्टी तक अचीव करना है। तो वो सारे जो एस डी जी गोल्स जो हमने लिए हैं सेवनटीन एस डी जी गोल्स, उन सारे एस डी जी गोल्स को हमें अचीव करने के लिए काम करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ अचीवमेंट ले लिया, पहले जो इससे पहले जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट से पहले मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स थे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ उनको रिप्लेस करके नई चीज़ लेते रहो, अरे बोलो चलो ये हो रहा है अब इसको रिप्लेस करके बोले ये तो नहीं हो पाया चलो ये ये कर लो अब नया, तो ऐसा नहीं है। जो भी हमारे प्रोजेक्ट्स हों, जो भी हम नया कुछ इन्वेस्टमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर लेकर के आएँ, वो सभी इस तरीके से लेकर के आएँ कि हमारी जो बेसिक प्रॉब्लम्स है वो ऐसा नहीं है कि बेसिक जो फाउंडेशन है मतलब हमारी जो प्रॉब्लम है उनके ऊपर हमारा फोकस होना चाहिए और जो हमारा फाउंडेशन है उनको हमको रिस्टोर करने की, उनको मेंटेन करने की ज़रूरत है कि वो ख़त्म ना हो, बल्कि जो प्रॉब्लम्स हैं उनका हम सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करें। तो ये सब कुछ होता रहा। तो जो क्लाइमेट की जो हम इशू की बात कर रहे हैं कि ये सारे इशू जो हैं, ये सारे जो इशू हैं जो आने वाले टाइम में हो सकते हैं, तो उनको हम शांत कर सकते हैं। यहाँ पर देखो मैपिंग के थ्रू दिखा रखा है कि जुलाई 2021 में हाई टाइड देखने को मिला, जो बॉम्बे के पास में जो सी है हमारा अरेबियन सी, वहाँ पर, और सी लेवल राइज और फ्लडिंग जो आने वाले टाइम में मुंबई को काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करेगा। तो ये आईपीसीसी की रिपोर्ट है। आईपीसीसी को बेसिक फैक्ट्स तो आपको पता होना चाहिए, हमने स्टार्टिंग में डिस्कस कर लिया। इसके अलावा यहाँ पर जो आर्टिकल है इसमें बता रखा है कि देखो भाई जो रशिया के ऊपर क्या-क्या सैंक्शंस लगाए गए हैं, अदर कंट्रीज़ यहाँ पर सैंक्शंस लगा रहे हैं, जिसकी वजह से ट्रेड इफेक्ट होगा, रशिया के जो भी रिजर्व्स हैं वो इफेक्ट होने वाले हैं, रशिया का एक्सपोर्ट इंपोर्ट इससे इफेक्ट होगा, अदर कंट्रीज़ के साथ में जो रिलेशंस हैं वो इफेक्ट होंगे। एक तरीके से इनडायरेक्टली अगर हम देखें तो ग्लोबली लेवल पर, ग्लोबली लेवल पर हर कंट्री जो है वो उससे इफेक्ट होने वाला है। ओके, तो ये आज का हमारा indian express newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Okay, thank you.